Hello students, how are you? I hope you are fit and fine. Students, today in this video I will discuss division of polynomials to monomials. So students, without wasting time, let's start now. भाई दोस्तों हम बात कर लेते हैं division of monomial, binomial, trinomial to monomials, यानी कि मोनोमियल्स का डिवीजन मोनोमियल्स के साथ में कैसे किया जाएगा और बाइनोमियल्स का डिवीजन मोनोमियल्स के साथ कैसे किया जाएगा और साथ ही साथ ट्राइनोमियल्स का डिवीजन मोनोमियल्स के साथ में कैसे किया जाएगा किसी भी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में, इस वीडियो में आपसे डिस्कस करने वाले हैं। Monomial क्या होता है, Binomial क्या होता है, Trinomial क्या होता है, इसको हम प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगी, वहां से आपको उसको देख के समझ लीजिएगा। फिर भी मैं आपको समझा देता हूँ कि Monomial क्या होता है, Binomial क्या होता है, Trinomial क्या होता है। Monomial का मतलब होता है किसी भी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में जब हमें एक टर्म दिया होता है तो हम उसे कहते हैं Monomial. जब हमें किसी भी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में हमें दो टर्म दिया होता है तो उसे हम कहते हैं Binomial. जब हमें किसी भी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में हमें तीन टर्म दिया होता है तो हम कहते हैं वो ट्राइनोमियल्स होता है। Rule of division with variable and constant value का क्या होता है, इसको हम प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। वीडियो आपको आई बटन में दे दिया गया है, वहां से आप उसको देख लीजिएगा। फिर भी मैं आपको रूल ऑफ डिवीजन क्या होता है वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए रूल ऑफ डिवीजन क्या होता है, जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन हमें दिया रहेगा उसमें अगर वेरिएबल सेम है तो वेरिएबल की जो पावर होगी उसको आप सेपरेट कर देंगे, साथ ही साथ उसका जो कोएफिशिएंट होगा कोएफिशिएंट का आप क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। का यूज़ करना चाह रहे हैं तो फार्मूला भी आपको यहाँ पे लिखा गया है, आप इसको लिख के आप फार्मूला से भी यूज़ कर सकते हैं, बट हम इस रूल से क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। ठीक है, फार्मूला क्या होता है, ए की power m divided by a की पावर एन। यदि कि बेस सेम होता है तो आप पावर को सेपरेट कर देते हैं। ये रूल जो लिखा गया है यही वो भी रूल है। ठीक है, हम इस रूल से समझते हैं क्योंकि ये इजी होता है समझने में। ठीक है, इसका इंप्लीमेंट करके आप किसी भी क्वेश्चन को इजी वे में सोल्व कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, उस क्वेश्चन को हम सोल्व करके बता रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए ये एक टर्म है और एक टर्म ये है। ठीक है, जब हमें एक टर्म इधर है और एक टर्म इधर है तो हम यानी कि एक टर्म होता है तो उसे हम बोलते हैं Monomial. यहाँ पे यानी कि मोनोमियल्स का डिवाइड मोनोमियल्स के साथ हो रहा है और साथ में यहाँ पे देखेंगे ये भी एक टर्म है, ये भी एक टर्म है। एक टर्म होता है उसका मतलब होता है मोनोमियल्स, मोनोमियल्स का डिवाइड मोनोमियल्स के साथ किया जा रहा है। यहाँ पे भी देखेंगे एक टर्म ये है और एक टर्म ये है, यानी कि मोनोमियल्स का डिवाइड मोनोमियल्स के साथ किया जा रहा है। और साथ में साथ इस क्वेश्चन में भी देखेंगे ये भी एक Monomial है और ये भी एक Monomial. क्यों? क्योंकि ये भी एक टर्म है और ये भी एक टर्म है। जब एक टर्म होता है उसे कहते हैं हम Monomial. ठीक है, हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के सॉल्यूशन की। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को मैं आपको सोल्व करके बता रहा हूँ, आप ध्यान से देखेंगे और समझेंगे इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व किया जा रहा है। हमें यह पता है जब वेरिएबल सेम होता है तो वेरिएबल की पावर को सेपरेट कर दिया जाता है और साथ में उसके कोएफिशिएंट को डिवाइड कर दिया जाता है। देखिए यहाँ पे कोएफिशिएंट क्या है, y की पावर फोर का कोएफिशिएंट है माइनस थर्टी सिक्स और साथ में वाई स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है वो है नाइन। अब थर्टी सिक्स में आप नाइन का डिवाइड करेंगे, ठीक, और साथ में आप ये देखेंगे साइन क्या है, यहाँ पे माइनस साइन है और यहाँ पे प्लस का साइन है। जब आप माइनस और प्लस का डिवाइड करते हैं तो डिवाइड के रूल में क्या होता है, माइनस प्लस माइनस, यानी कि यहाँ पे आप सोल्व करेंगे तो यह हो जाएगा माइनस, और थर्टी सिक्स में आप नाइन का डिवाइड करेंगे, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, यानी कि यहाँ पे यहाँ पे हो जाएगा फोर आ जाएगा, और साथ में y की पावर फोर है और y की पावर टू है। डिवाइड में वेरिएबल की पावर को सेपरेट कर दिया जाता है और कोएफिशिएंट का डिवाइड, कोएफिशिएंट का हमने डिवाइड कर दिया है और वेरिएबल की पावर को हमको माइनस करना है। Y की पावर कितना हो जाएगा फोर माइनस टू, यानी कि first power minus second power. इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं तो ये हो जाएगा माइनस फोर वाई की पावर कितना हो जाएगा टू। ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपको दिया गया है फिफ्टी एक्स की पावर टेन वाई की power eight divided by twenty five x power seven और वाई की पावर फोर। यहाँ हमें यह पता है सेम वेरिएबल होने पर पावर को सेपरेट कर दिया जाता है और कोएफिशिएंट का डिवाइड कर दिया जाता है। देखिए यहाँ पे Monomial है, Monomial का डिवाइड Monomial के साथ किया जा रहा है, तो हमें पता है फिफ्टी में आप डिवाइड करेंगे ट्वेंटी फाइव का कितना हो जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा टू, और साथ में आपको वेरिएबल सेम होने पर पावर को सेपरेट करना है। तो यहाँ पे पावर कितना है, एक्स की पावर है टेन और यहाँ पे एक्स पावर कितना है सेवन, तो यहाँ पे आप first power minus second power किया जाएगा। इसके बाद में आपका दिया है y इंटू वाई भी है, तो y की पावर कितना है यहाँ पे एट है और यहाँ पे y की पावर फोर। तो यहाँ पे थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं तो यहाँ पे हो जाएगा टू एक्स की पावर कितना हो जाएगा थ्री और साथ ही साथ यहाँ पे y की पावर कितना हो जाएगा फोर। इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर हो जाएगा टू एक्स पावर थ्री वाई की पावर फोर। नंबर थर्ड में दिया गया है thirty four x power three y की पावर थ्री जेड की power three divided by fifty one x y की पावर टू जेड की पावर थ्री। यहाँ पे डिवाइड करना है तो देखिए डिवाइड करेंगे तो सेम वेरिएबल में पावर को सेपरेट कर दिया जाएगा कोएफिशिएंट का डिवाइड करके। देखो कोएफिशिएंट में डिवाइड करेंगे thirty four divided by fifty one, इसके बाद में एक्स की पावर थ्री माइनस एक्स वन और साथ में वाई का पावर इंटू वाई की पावर कितना हो जाएगा थ्री माइनस टू और यहाँ पे z की इंटू जेड की पावर कितना है थ्री है माइनस थ्री, ठीक है। यहाँ पे z की पावर थ्री माइनस थ्री। तो यहाँ पे इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं, सिंप्लीफाई करें कितना हो जाएगा, यहाँ पे देखो सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, यानी कि ये टू बाय थ्री एक्स की पावर कितना हो जाएगा टू इंटू वाई की पावर कितना हो जाएगा, यहाँ पे y की पावर वन हो जाएगा, तो इसको हम वन आप लिख भी सकते हैं और नहीं भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो साथ में यहाँ पे हो जाएगा z की पावर जीरो, यानी कि z की पावर जीरो। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं तो कितना हो जाएगा टू की पावर टू बाय थ्री, ठीक है, टू बाय थ्री एक्स की पावर टू वाई और ये z की पावर जीरो, यानी कि क्या होता है z की पावर जीरो का मतलब सिंपल सा होता है इसका वैल्यू वन होती है, ठीक है। इसको मैं आपको समझा चुका हूँ प्रीवियस वीडियो में, ठीक है। Z की पावर जीरो हो, y की पावर जीरो हो, x की पावर जीरो हो, टेन की पावर जीरो हो, हंड्रेड की पावर जीरो हो, थाउजेंड की पावर जीरो हो तो उसकी वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, ठीक है। देखिए ये आपको यहाँ पे इसकी x की पावर टू, वाई की पावर वन और z की पावर जीरो का मतलब हो गया वन, तो आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर में आपको दिया गया है ट्वेल्व ए की पावर एट, बी की पावर एट, सी की power ten divided by minus six A की पावर सिक्स, बी की पावर सेवन, सी की पावर एट। यहाँ पे हमें पता है सेम वेरिएबल में पावर को सेपरेट करेंगे और कोएफिशिएंट का डिवाइड कर दिया जाएगा। देखो यहाँ पे कोएफिशिएंट का डिवाइड करेंगे, यहाँ प्लस है और यहाँ माइनस है, प्लस माइनस का डिवाइड करेंगे हो जाएगा माइनस हो जाएगा, और ट्वेल्व में आप सिक्स का डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू आ जाएगा, और साथ ही साथ ए की पावर एट माइनस ए की पावर सिक्स है तो यहाँ पे सिक्स इंटू बी की पावर कितना हो जाएगा एट माइनस सेवन, इसके बाद में सी की पावर टेन माइनस एट, ठीक है। इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं, कितना हो जाएगा टू, ए की पावर कितना हो जाएगा, ए की पावर हो गया यहाँ पे टू और साथ में बी की पावर हो जाएगा वन और सी की पावर हो जाएगा टू। तो इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे तो हो जाएगा टू ए की पावर टू बी और सी की पावर टू। इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर ये हो जाएगा। I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर टू ए की पावर टू बी इंटू सी की पावर टू क्यों और कैसे आया। नंबर फाइव में आपको दिया गया है ब्रैकेट में five x power two minus six x divided by three x, यानी कि ये आपको दो टर्म दिए गए हैं, दो टर्म में यानी कि ये Binomial हो गया और यहाँ पे एक टर्म है, ठीक है। यानी कि Binomial का डिवाइड Monomial के साथ कैसे किया जाएगा वो आपको यहाँ पे समझना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे पहला ब्रैकेट और ये दूसरा ब्रैकेट आप बोल सकते हो, ठीक है। यानी कि आपको Binomial में Monomial का डिवाइड देना है। देखिए कैसे किया जा रहा है, मैं क्वेश्चन को सोल्व करके बता रहा हूँ, आप ध्यान से देखेंगे और समझेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे हमें पता है फाइव एक्स पावर टू और यहाँ माइनस सिक्स एक्स। अगर आप इसमें से कॉमन लेना चाहेंगे तो यहाँ पे कॉमन आप मैक्सिमम टू मैक्सिमम क्या ले सकते हैं, तो यहाँ पे आपको जो सबसे कम होगा उसी में से आप कॉमन ले सकते हैं। देखिए यहाँ पे इसको आप लिख सकते हैं सिक्स इंटू एक्स और इसको लिख सकते हैं five into five into x into x, यानी कि यहाँ पे एक्स है और यहाँ पे भी एक्स है तो आप एक्स कॉमन ले सकते हैं। यानी कि आप यहाँ से एक्स कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, फाइव एक्स माइनस सिक्स यहाँ बचेगा और साथ में आपका डिवाइड दिया है थ्री एक्स, ठीक है। इसको हमने थोड़ा सिंप्लीफाई किया। इसके बाद में आप देखेंगे जब आप डिवाइड करेंगे, अगर वेरिएबल सेम रहेगा उसको हम सेपरेट कर देंगे उसकी पावर को और साथ में कोएफिशिएंट का डिवाइड। आप कोएफिशिएंट, इसको आप कोएफिशिएंट मान सकते हैं, यहाँ पे एक्स का कोएफिशिएंट देखेंगे तो ये पूरा हो गया है और साथ में यहाँ पे एक्स का कोएफिशिएंट थ्री है, यानी कि कोएफिशिएंट का डिवाइड कर दिया जाएगा। देखिए कोएफिशिएंट का डिवाइड कैसे किया जाएगा, यहाँ पे फाइव एक्स माइनस सिक्स का डिवाइड हो जाएगा थ्री के साथ में, और साथ ही साथ हमें ये पता है यहाँ पे वेरिएबल और यहाँ पे साथ में हमको दिया है एक्स, ठीक है, ये एक्स है और यहाँ पे भी एक्स है, ठीक है, यानी कि आप एक्स से एक काट सकते हो, उसको ऐसा समझ सकते हैं या फिर आप कुछ इसको इस रूल से समझना चाह रहे हैं तो आप इस रूल से भी समझ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे फाइव एक्स माइनस सिक्स ये हो गया, इसका डिवाइड हमें इसमें साथ में करना था, तो हमें पता है कोएफिशिएंट, इसका कोएफिशिएंट क्या था, ये था, तो इसका कोएफिशिएंट का डिवाइड इस कोएफिशिएंट के साथ कर दिया गया और साथ में वेरिएबल सेम होने के साथ में इसके पावर को माइनस कर दिया जाएगा। इसका पावर वन है और इसकी पावर भी वन है, यानी कि एक्स पावर इंटू में x power one minus one. इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, five x minus six by three into x power zero. अब एक्स पावर जीरो का आपको बताया गया x power zero equal to क्या होता है, वन होता है, ठीक है। यहाँ पे इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा, थोड़ा इसको सिंप्लीफाई करेंगे कितना हो जाएगा ये five x minus six by three into one. थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, five x minus six by three. ये क्वेश्चन का आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। देखिए ये यही क्वेश्चन का आंसर आपका यहाँ पे भी आ रहा है। आप जब आप डायरेक्ट काट देंगे, आप तो डायरेक्ट या तो ये कर लीजिएगा, अगर आप सॉल्यूशन धीरे धीरे आप सिंप्लीफाई करते करते आप ये सीख जाएंगे कि ये कट रहा है तो काट देंगे, ठीक है। आप इस प्रकार से भी कर सकते हैं। ये अगर आप इस रूल से कर रहे हैं, पावर को माइनस करके करना चाह रहे हैं, तो आप इस रूल से ये पूरी प्रोसेस को करेंगे तो ये इसका आंसर भी ये आ जाएगा और इसका आंसर भी। सिक्स में आपको दिया गया है ब्रैकेट में six x power two y की power three minus eight x की पावर थ्री वाई की power two divided by two x y, ठीक है। ये पूरा ब्रैकेट में है, इसके साथ में डिवाइड करना है टू एक्स वाई के साथ, ठीक है। यहाँ पे आपको दिया गया Binomial है, इस Binomial में आपको इस Monomial का डिवाइड करना है। देखो कैसे किया जाता है मैं आपको समझा रहा हूँ। देखिए इसमें आप देखेंगे यहाँ पे आप मैक्सिमम टू मैक्सिमम कॉमन क्या ले सकते हैं। देखिए यहाँ पे आप कॉमन ले सकते हैं, यहाँ पे टू एक्स वाई का कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, थोड़ा हम सिंप्लीफाई करके यहाँ लिख रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखिए कॉमन लेने का मतलब क्या है कि आप टू एक्स वाई का भाग देंगे इसमें तो ये भी कट जाएगा और यहाँ पे भी कट के क्या बचेगा वो आपको देखना है, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ। देखिए six x power two y के पावर थ्री में आपको टू एक्स वाई का डिवाइड देना है, तो टू थ्री जा सिक्स, यानी कि बचा क्या आपको यहाँ दिया थ्री, थ्री बच जाएगा, साथ में एक्स के एक्स दो बार है तो इसकी एक बार घट जाएगा पावर कितना हो जाएगा एक्स, और साथ में यहाँ पे एक बार घट जाएगा कितना हो जाएगा वाई की पावर टू, ठीक है। साथ ही साथ आपने जो कॉमन लिया है इसका भी इसमें डिवाइड करना है, तो यहाँ देखिए टू, अब अगर आप इसमें डिवाइड करके देख रहे हैं, देखिए यहाँ मैं आपको बता देता हूँ, minus eight x power three y की पावर टू में आपको डिवाइड करना है टू एक्स वाई का। देखेंगे टू फोर जा एट, यानी कि माइनस का फोर और साथ में एक्स पावर थ्री यहाँ पे है और यहाँ एक्स पावर एक है तो घट के कितना हो जाएगा एक्स पावर टू। साथ में आप इस वाई का डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा वाई, क्योंकि एक बार माइनस हो जाएगा तो बचेगा ये। यानी कि कॉमन लेने का मतलब है कि जो आप कॉमन ले रहे हैं इसमें और इसमें डिवाइड करेंगे तो जो आएगा वही आप यहाँ पे बच जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इसमें हमने इन दोनों टर्म में से टू एक्स वाई को कॉमन लिया तो क्या बचा, इतना आ गया, ठीक है। और साथ में हमें डिवाइड तो करना ही था टू एक्स वाई, थोड़ा सा इसको हमने सिंप्लीफाई किया तो ये आ गया। अब देखिए आगे क्या करेंगे, ठीक है, आगे देखिए आगे हम क्या करते हैं, टू एक्स वाई है, अब इसमें हम डिवाइड करना है इसका, ठीक है। देखेंगे two x y three x y की power two minus four x power two y, इसके साथ आपको डिवाइड करना है टू एक्स वाई। यहाँ पे टू एक्स वाई और ये टू एक्स वाई से कट जाएगा। या तो आप ऐसा समझें, डिवाइड में क्या होता है, पावर को माइनस किया जाता है और कोएफिशिएंट का डिवाइड, ये कोएफिशिएंट का डिवाइड करिएगा। यहाँ पे भी एक्स पावर वन है और यहाँ पे भी एक्स पावर वन है, जब वन वन माइनस करेंगे तो एक्स पावर कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और साथ में वाई की पावर भी वन है, वाई की पावर भी वन है, वन वन माइनस करेंगे कितना हो जाएगा, जीरो, एक्स पावर भी जीरो, वाई की पावर भी जीरो, तो यानी क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। फाइनली बचा क्या, आंसर क्या आया हमारा, तो आंसर आ गया थ्री एक्स वाई की power two minus four x power two y, ये आपका फाइनल आंसर हो गया, ठीक है। रूल ऑफ डिवीजन में आपको इस बात का ध्यान रखना है, अगर वेरिएबल सेम है तो पावर को सेपरेट करना है, कोएफिशिएंट का डिवाइड करना है, ठीक है।